आशा कारेक्रम जम्मु कश्मीर के ग्रामीर क्षेत्रों में मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया एवं हैजा जैसी वीमारियां भी कम हो रही है प्रदेश के ग्रामनीर क्षेतरों की सूरत बदली है क्योंकि उन्हें आशाकारेकर्टाओं का साथ मिला है जी हाँ, प्रदेश की महिलाओं और नवजातों के लिए आशाकारेकर्टा उम्मीर की नई किरन बद कर आई हैं आज इन ही की बदौलत गाउं देहार के एक शेत्रों में सस्ती और बढ़िया स्वास्त सेवाय पहुच रही है चलिए आपको इनके बारे में बताते हैं राष्ट्रिये ग्रामनीर स्वास्त मिशन के तहत प्रतियेक गाउं के लिए एक प्रशिक्षित महिला सामुदाइक स्वास्त कार्यकरता उपलब्ध कराई गई है आम बोलचाल की भाषा में इन्हें ही एक्रोडाइटिड सोशल हेल्थ अक्टिविस्ट यानि की आशा कहते हैं आशा कार्यकरताओं को गाउं से ही चुना जाता है इसलिए वो गाउं के प्रती उत्तरदाई होती है आम तोर पर अपने गाउं के बारे में उन्हें बहुत कुछ मालूम होता है जिसे किसका घर कहा है? कौन सा रास्ता कहा जाता है? यातायात के साधन क्या है? आदे आशा कार्यकरताओं अपनी पंचायत के प्रती जवाब दे होती है इसलिए सभी तरह के तीका करण कारिक्रम को बढ़ावा देने जननी शिशू स्वास्त कारिक्रम के बारे में जागरुपता फैलाने घरों में शौचालयों के नजबान करवाने और स्वास्त की देखभाल से संबंधत अन्य किसी तरह के कारिक्रमों में वांगन बारी, कार्यकरताओं और ए एन एम आदी विभागों के कर्मचारियों को अपना सहियोग देती है स्वयम सहायतास समूहों को सशक्त करने में भी इनका महत्वपूर्ण योगदान है ग्राम नीड़क्षेत्रों में संसाधनों के अभाव में भी नवजाद शुचुओं की देखभाल किस तरह की जानी चाहिए इस बात की जानकारी इनहें होती है आज देश में आठ लाग से अधिक आशा कारे करताएं हैं जो करमठता, निष्ठा और संकल्प शक्ती के साथ भारत में गाउं की सूरत बदल रही हैं भारत की बड़ी ग्राममीड आबादी तक इनकी पहुच है लोगों से इनका लगाव इतना फास है कि आम तौर पर लोग इनहें आशा कारे करता नहीं आशा बेहन या आशा दीदी कहकर गुलाते हैं बढ़ती हुई आबादी भारत के लिए विक्राल समस्या बनती जा रही है विकास शील देश होने के कारण भारत सरकार जनसंख्या नियंतरन के लिए कई तरह के कारिक्रम चला रही है भारत में बढ़ती हुई आबादी का एक मुख्य कारण लोगों में जागरुकता का अभाव भी है ग्रामीड क्षेत्रों में ये आशक कार्य करता हैं महिलाओं को गर्भ निरोद के उपाय बताने के साथ साथ स्वास्त केंद्रों से सहायता भी दिलवा रही है भारत सरकार की महतवकांशी योजना, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ को ग्राम 시청 पर सफल बनाने के लिए ये कार्य करता है महिला इवं बाल विकास मंत्राले, स्वास्त इवं परिवार कल्यान मंत्राले और मानव संसाधन विकास मंत्राले के साथ मिलकर कई तरह के कार्य कर रही है जिससे लड़कियों के साथ होने वाला भेदभाव दूर हो रहा उनके प्रती लोगों की नकरात्मक मानसिकता बदल रही है इसी तरह सुकन्या सम्रिद्धी योजना के बारे में घर घर जाकर बताने में भी इनका एहम योगदान है इस योजना के तहट आशा कारे करता हैं कन्या के माता पिता को कन्या के नाम से खाता खोलने के लिए प्रेड़ कर रही है गाउं में आज तेजी से घर घर गैस तलेंजर लग रही है क्योंकि प्रधान मंतरी उज्वला योजना के तहट गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाली महिलाओं को आशा कारे करता हैं इसके बारे में जागरुप कर रही है आशा कारे करताओं संग नारी भर रही है उडान ना कोई अर्चन ना कोई धकान